कपने हैं एक दम से किरस्पी प्रांथा बिलकल स्ट्फिंग वाला गोब्याइप प्रांथा तो अगर आपको वी वीडियो देखनी है तो चलिए बने रहेये मेसा देखते हैं इस जमी से प्रांथे को किस तरह से बनाए जाता हैं बहुरे से प्रांथादी को परांथा नमग, नमग, रेट चिली पाउडर, गरम मसाला, इसको करेंगे अच्छे से मिक्स, आटे की लोई लेंगे, स्टफिंग को बढ़ेंगे, इसको पेल लेंगे, इसको अच्छी तरह से हमने बेल लेना है, बिल्कुल भी हमारा बैट रहा है, बहार नहीं निकलना चाहिए, राव राम से हमने इसको बेल लेना है, तवा गरम हो चुका है, इसको डालेंगे तवे के उपर, अब इसको पल्ट लेंगे, एक साइब गी लगाएंगे, तो इस तरह से पराणधा चीट चुका है, बिल्कुल, से बॉस्ते यह잖아, बिल्कुल, है जाओ है हमने पूरी रोटी लेली है इसमें बैटर को बनना कि यह प्लब हम ज्यादा बीडाल सकते हैं तो आप इसमें कापी सारी व्यूट्भ हो डाल सकते हैं इस तो इसको अच्छी तरह से फैला लेंगे हम वैसे ही हमने एक और सिंपर ले ली है इसको बेल के इसके उपर रखते हैं हमने और इसको भर लेंगे अच्छी तरह से कॉर्णर को सील कर लेंगे ताकि जो बैटरा हमारा निकले नहीं करें इसको ची तरह से सुख्याटे में हमने कौट कर ले नहीं है कि अधा भिर लेंगे हर लेंगे तो इसको तबे पर डाल देंगे अब इसको भी पर्ट लेंगे इसको पर्टेंगे तो इस तरह से प्रांधा अच्छी तरह से माया शिख चुका है बहुत ही क्रिस्पी प्रांधा हमारा बना चुका है इस तरह से कि स्ट्फिंग कितनी अंदर तक गई है वो मैं आपको दिखाने वाली हूं कि इसको अच्छी तरह से हम दिको लेना है परांधे को कि सब्सक्राइब गरम पर्ट अर्प आप देख सकते हो अच्छी तरह से स्ट्फिंग है जो प्रांधे के बीच में स्टफ हो चुकी है बहुत ही क्रिस्पी बहुत ही टेस्टी परांठा हमारा बनके रेडी हो चुका है तो अगर आपको ये परांठे बनाने की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कर दीजे वैज विलेज रैसेपी मिलत